Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एसएससी कांस्टेबल भर्ती 2020 के बारे में। जी हां दोस्तों, आप सबको पता है कि एसएससी कांस्टेबल ट्रेड्समैन के पदों पर 1522 पोस्ट पर बम्पर भर्ती आई हुई है, तो आप एलिजिबल हो, ज़रूर अप्लाई करें। क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिटेल्स वाली वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। इसका ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल करना है इसकी भी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, जो कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर इसका ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं घर बैठे। मैं इस वीडियो में महत्वपूर्ण टॉपिक्स पे डिस्कस करने जा रहा हूँ गाइस, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट को लेकर। जी हाँ, लगभग केवल ड्राइवर पद को छोड़कर जितने भी ट्रेड्समैन पद हैं यहाँ पर सबके लिए एक्सपीरियंस चाहिए, बिना एक्सपीरियंस का आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे डिस्कस करने जा रहा हूँ कौन सी पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस नहीं लगने वाला है। जी हाँ दोस्तों, कौन सी पोस्ट पर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको नहीं लगेगा और किनको लगेगा, कौन सी पोस्ट पर लगेगा, कौन सी पोस्ट पर नहीं लगेगा। अदरवाइज एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगेगा, आपके पास नहीं है तो कैसे बनवाना है। आप मात्र दो दिन में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा सकते हो। कैसे बनवाना है इस प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करना चाहते हैं, इस फॉर्म फिल करने से पहले ये वीडियो जरूर देख लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर दीजिए। तो गाइस मैं जब सबसे पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए मैं आपको बता दूं कि कौन कौन सी पोस्ट पे क्या क्वालिफिकेशंस यहां पर मांगी गई है। मैं बात करूं यहां पर जो कांस्टेबल ड्राइवर की पोस्ट पर आउट की गई है, जिसे मेल अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए जो क्वालिफिकेशंस मांगा गया है tenth pass, simply tenth pass out होना चाहिए। आप किसी भी स्टेट या से यूटीसी के does not matter, recognised board से टेंथ पास की डिग्री होनी चाहिए। उसके बाद आपका मोटर व्हीकल ड्राइवर यानी कि हैवी व्हीकल ड्राइविंग का लाइसेंस होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये सिंपली फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर लाइसेंस मांगा गया है। जी हाँ, आपके पास लाइसेंस होनी चाहिए। आपने अभी तक लाइसेंस अप्लाई नहीं किया, आप कर सकते हो। अगर आपके पास लर्निंग भी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं गाइस। नेक्स्ट निकल के आता है लेबोरेटरी असिस्टेंट का। इसमें भी टेंथ की डिग्री होनी चाहिए, जिसमें से साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए टेंथ में। उसके बाद इसमें मांगा गया should have certificate in laboratory assistant course from an institution recognised board by किसी की समय, या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट है या फिर स्टेट गवर्नमेंट। यानी कि सिंपली यहाँ पर आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट होना चाहिए लेबोरेटरी असिस्टेंट कोर्स का। एक कोर्स होता है जो कि लेबोरेटरी असिस्टेंट का, उसके पास आपका जो कोर्स है एक साल का होता है या फिर आपने डेढ़ साल भी किया है तो उसका भी कोर्स आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। और ये जेन्युइन है, ये आपको लगेगा ही। आप अप्लाई करना चाहते हैं लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए, या फिर स्टेट से किए या फिर सेंट्रल से, इसका सर्टिफिकेट आपको देना ही पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं वेटनरी के लिए। अब यहाँ पे आता है कौन अप्लाई कर सकता है। सिंपली टेंथ पास यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो मांगा गया है one year experience in treatment of different species of animal in ये रिकॉग्नाइज्ड वेटनरी हॉस्पिटल। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर टेंथ पास के अलावा जो विद साइंस में आपका जो हो सब्जेक्ट उसमें होना चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस जो होना चाहिए वो डिफरेंट स्पाइसी जो होता है जातियाँ में एनिमल, कोई भी जाति की आपके पास जो कि पशु का उसमें डिग्री हो वेटनरी हॉस्पिटल में तो आप कर सकते हो। ये किसका अगर आपके पास नहीं है कैसे बनवाना है मैं बताने वाला हूँ। नेक्स्ट आपके आता है कांस्टेबल आया, आया के लिए यहाँ पर भी टेंथ पास मांगा गया है और यहाँ पर the first aid examination pass certificate from Red Cross Society और या फिर should be trend दाई, यानी कि दाई जो होता है, जो दाई आपको ट्रेंड करती है उसका भी आपके पास सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और एक साल का इसमें फर्स्ट एड का एग्जामिनेशन पास आउट होना चाहिए, तो यहाँ पर भी दोहरा नहीं होगा गाइस। यहाँ पर सिंपली आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना है एक साल का, आप देख सकते हैं, जिसके लिए आप अभी बनवा नहीं सकते, आपका प्रीवियस है तो ही अप्लाई कर सकते हो इस पोस्ट के लिए, आया पोस्ट के लिए। चलिए मैं बात करूं यहाँ पर कारपेंटर, प्लम्बर और पेंटर के लिए। इसमें देख सकते हैं matriculation, simply tenth pass candidate यहाँ पर एलिजिबल है, प्लस उसके साथ दो साल का work experience in respective trade, यानी कि आप सिर्फ टेंथ पास किए हैं, अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको दो साल का सर्टिफिकेट, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना पड़ेगा ट्रेड वाइज, यानी कारपेंटर के लिए दो साल का, प्लम्बर के लिए अप्लाई कर रहा हूँ उसका भी दो साल, पेंटर का भी कर रहे हैं तो दो साल लगेगा। अदरवाइज यहाँ पे या वर मतलब या one year certificate course from recognise industrial training institute, यानी कि आईटीआई या फिर vocational institute with a list of one year experience in the respective trade. अगर आपने टेंथ पास करके आईटीआई किया हुआ है रिलेवेंट ट्रेड से, कारपेंटर, प्लम्बर या फिर पेंटर से, तो आपको कोई भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं लगेगा। अदरवाइज सिंपली आपका टेंथ पास का सर्टिफिकेट और आईटीआई का सर्टिफिकेट लगेगा, वो तो आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर भी कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट, इसके अलावा अगर आपके पास आईटीआई की डिग्री नहीं है तो आपके पास डिप्लोमा की डिग्री है, दो साल की आपने डिप्लोमा किया हुआ है रिलेवेंट ब्रांचेज में, तो आप अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ, टेंथ पास करके आपने डिप्लोमा किया हुआ है सब ब्रांच में तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। मस्ट क्वालिफाइड ट्रेड टेस्ट, यानी कि आपको सिर्फ जो इसमें क्वालिफाई किया जाएगा, जो कि ट्रेड टेस्ट जो है वो लिया जाएगा। सिंपली आप पर देख सकते हैं वर्क एक्सपीरियंस इसमें इसी को देना है जो सिर्फ टेंथ पास किया हुआ है, आईटीआई किए हुए हैं रिलेवेंट ट्रेड से, तो आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं लगेगा गाइस। अब यहाँ पर टेंथ के बच्चे भी अप्लाई करेंगे तो एक्सपीरियंस कहाँ से लाएं वो मैं बताने वाला हूँ, वीडियो में बने रहिए। नेक्स्ट मैं बात करूं अब यहाँ पर कांस्टेबल जो कुक, वाशरमैन, बार्बर, सफाई वाला, वाटर कैरियर और waiter, tailor, gardener and cobbler के लिए, तो यहाँ पर भी सिंपली टेंथ पास मांगा गया है। अदरवाइज आप टेंथ पास से रिलेटेड अप्लाई कर रहे हैं तो आपको दो साल का यहाँ पर भी एक्सपीरियंस देना पड़ेगा रिलेवेंट ट्रेड में, रिलेवेंट ब्रांचेज में जहाँ से अप्लाई कर रहे हैं जिस पोस्ट के लिए आप। अदरवाइज यहाँ पर आपने आईटीआई वो किया है, यानी एक साल की आपके पास आईटीआई या फिर वोकेशनल इंस्टीट्यूट की आपके पास एक साल की एक्सपीरियंस या फिर आईटीआई के पास डिग्री है, यानी कि आईटीआई रिलेवेंट आपने ये सब ब्रांचेज में ट्रेड में किया हुआ है, तो आपको कोई सर्टिफिकेट नहीं देना है, कोई एक्सपीरियंस नहीं लगेगा। सिंपली टेंथ और आईटीआई के बेसिस में आप एग्जाम दे सकते हैं और ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट ये सब आईटीआई आपने नहीं किया, एक्सपीरियंस भी नहीं है, तो आपको डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड में और यहाँ पर आपको भी टेस्ट देना पड़ेगा। अब यहाँ पर बात आती है कि सर मेरे पास तो टेंथ की डिग्री है, लेकिन दो साल का एक्सपीरियंस मेरे पास है नहीं इसके रिलेवेंट में, तो मैं अब कहाँ से लाऊं। तो सबसे पहले मैं बता दूं, आप सबको इतना पता चल गया होगा कि कौन सी पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत है और कौन सी पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। आप आईटीआई किए हुए हैं रिलेवेंट रेट में तो आपको कोई भी एक्सपीरियंस नहीं लगेगा, डिप्लोमा भी किए हुए हैं रिलेवेंट में तो कोई भी एक्सपीरियंस नहीं लगेगा, लेकिन आप सिर्फ मैट्रिक पास किए हुए हैं तो आपको एक्सपीरियंस दो साल का यहाँ पे पोस्ट में देना पड़ेगा, जो कि ट्रेड्समैन के लिए यहाँ पर निकाली गई है। अदरवाइज यहाँ पे जितने भी आया कांस्टेबल, वेटनरी और लेबोरेटरी असिस्टेंट और ड्राइवर की पोस्ट पर इसमें आपको एक्सपीरियंस लगेगा। ड्राइवर में आपकी कोई भी एक्सपीरियंस नहीं, सिंपली आपका हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस लगेगा इसमें। अब चलिए अब मैं बात करूं ट्रेड्समैन के लिए, जिसमें सिंपली टेंथ पास है और दो साल का एक्सपीरियंस है तो दे सकते हैं, और नहीं है तो कैसे बनवाना है। सबसे फर्स्ट प्रोसेस ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला प्रोसेस होता है कि आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो। जैसे कि मैं कुक के लिए अप्लाई कर रहा हूँ तो सबसे पहले आपको एक बढ़िया सा होटल जो कि उसका कम से कम आईएसओ जनरेटेड हो या बहुत बड़ा हो, बहुत पहले से काम कर रहा हो, यानी कि लगभग मार्केट में 10 साल से 15 साल से अवेलेबल हो, वो बड़ा बढ़िया है, तो उसका नाम ज़्यादा है, आपकी रिलेवेंट है, तो ध्यान दीजिए उस होटल में सबसे पहले उस होटल के मैनेजर से या फिर उसके सीईओ से आपको कॉन्टैक्ट करना है। फर्स्ट बात होगी। नेक्स्ट बात है, यानी कि मैं सिर्फ कुक के लिए नहीं बता रहा हूँ, जितने भी यहाँ पर वाशरमैन, माली हो गया, सफाई वाला, आप जहाँ पर भी अप्लाई करना चाहते हैं जस्ट उससे संपर्क करना है। सफाई वाला तो एक अच्छे से सफाई वाला आपके नज़र में जो भी होगा वहाँ पर उससे संपर्क, यानी वो इंस्टीट्यूट से संपर्क करना पड़ेगा जहाँ पर सफाई वाले ज़्यादा सब करवाता है। वाटर कैरियर वहाँ से संपर्क करना है। वेटर की करना चाहते हैं तो उसकी भी एक होटल से बढ़िया सा रेस्टोरेंट आपको कॉन्टैक्ट में लाना पड़ेगा। गार्डनर के लिए, एक माली के लिए अच्छा सा आपको जहाँ पे बड़ा गार्डन है वहाँ पे गार्डन, उसके साथ आपको संपर्क करना पड़ेगा। तो उसी के हिसाब से आपको ये बार बनाना है। फर्स्ट आपको कहाँ पे अप्लाई करना है और कहाँ पे जाना है ये आपको पता चल गया। नेक्स्ट आता है सेकंड स्टेप क्या करना है। सेकंड स्टेप में आपको उससे रिलेटेड आपको एफिडेविट बनवाना है। आप जिस भी होटल में या फिर जहाँ भी आप वाशरमैन, पेंटर हो गया, किसी भी रिलेवेंट ट्रेड में, जैसे आप पेंटर हैं तो एक पेंटर का कोई भी जैसे ठेकेदार होता है उसका कोई इंस्टीट्यूट है जो करवाता है सब, तो वहाँ से आपको करना है। तो आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का इंस्टीट्यूट यानी कोई बड़ा सा संस्थान आपको ढूंढना है, एनजीओ ढूंढना जो भी हो, उसके बाद वहाँ आपको जाना है, उसको बात करना है कि सर मुझे ऐसा चीज़ के लिए एसएसबी में कांस्टेबल की वैकेंसीज निकाली गई है, मुझे यहाँ पर एक्सपीरियंस की कोई सर्टिफिकेट बनवाना है, प्लीज़ हेल्प कर दीजिए। आसानी से कर देगा गाइस, सभी मना नहीं कर सकता, एक दो जगह मना कर दे तो तीसरे जगह आप जाओगे वो करवा देगा। नेक्स्ट आता है दूसरा स्टेप क्या है। दूसरा स्टेप आपको एक एफिडेविट बनवाना है कोर्ट से, जो भी आपका नज़दीक में कोर्ट है, आप जहाँ पर काम किए हैं उसके नज़दीक में जो भी कोर्ट होगा वहाँ से आपको एफिडेविट बनवाना है। एफिडेविट में सिंपली आपको बताना है आपने कब ज्वाइन किया, दो साल का एक्सपीरियंस है, दो साल मेंशन कीजिएगा आप, कब ज्वाइन किया, कब तक आपका एंड हुआ, दो साल होना चाहिए इसके बीच में। उसके बाद आपकी काम क्या थी उसमें, आपके बिहेवियर कैसे थे, कितनी सैलरी मिलती थी, आपने वहाँ पर क्यों छोड़ा, ये सब सब आपको मेंशन करना पड़ेगा। उसके बाद एफिडेविट वो कर देगा, जो आपका लॉयर से किसी को पकड़िएगा वो करवा देगा।
नेक्स्ट आपको आना है फिर से दोबारा वही रेस्टोरेंट में, वहाँ से इस होटल या फिर सफाई वाला पेंटर वेटर जहाँ पर भी अप्लाई कर रहे हो, जो आपसे अपने वहाँ से सोर्स लिया है उसके द्वारा आपको सील यानी मोहर करवा लेना है। अगर उसके पास सील अवेलेबल नहीं है तो आप सिग्नेचर सिंपली करवा सकते हो और उसके पास जो आईएसओ जनरेटेड है उसके पास यहाँ पर जो उसका मोहर लगा लीजिएगा है उसके पास। तो बस यही वर्क है, आपका सर्टिफिकेट तैयार हो जाएगा। आप जब फॉर्म फिल करेंगे तो इसका स्कैन कॉपी आप यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा। तो बस मात्र इतना ही प्रोसेस है गाइज, और ये प्रोसेस मिनिमम दो दिन में आप कर सकते हो। आप एक दिन में भी कर सकते हो, लेकिन मैं दो दिन आप दे रहा हूँ, दो दिन में कर लेना, क्योंकि फॉर्म जो अप्लाई करना भी है आपको, इतना आपको ध्यान है और सभी करवा देगा। हाँ, अगर आपका लिंक अच्छा है, जैसे कि आप होटल या फिर कहीं पर जा रहे हो रेस्टोरेंट, आपका जैसे लिंक अच्छा है तो आप आराम से कर सकते हो, जल्दी हो जाएगा। लेकिन अगर लिंक नहीं है, बड़ा होटल है, आपकी बात नहीं मान रहा, तो कुछ पैसे भी लेता है गाइस। तो आपके हिसाब से देख लीजिएगा, आप कर सकते हो, अफोर्ड कर सकते हो तो दे देना है, कर करवा लेना है, क्योंकि आपकी काम निकल रही है, जाहिर सी बात है। अदरवाइज कोई लिंक है, कोई वेटर वगैरह आपका फ्रेंड वगैरह काम कर रहा है तो आप आसानी से करवा सकते हो वहाँ से। तो गाइज आप आराम से सर्टिफिकेट बनवा सकते हो, कोई बड़ा इशू नहीं है, आराम से कर सकते हो। ऐसी नहीं कि मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है तो मैं बैठा रह जाऊँ। बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी निकली हुई है, ज़रूर अप्लाई करें, आप एलिजिबल हैं लंबाई वगैरह से लेकर। होपफुली गाइज ये वीडियो मैंने कहा काफ़ी केयरफुली बताया, आप सबको यूजफुल लगा होगा। लाइक कीजिएगा इसे, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि आप ही तरह काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान हो रहे हैं एक्सपीरियंस को लेकर। अदरवाइज इससे रिलेटेड कुछ भी क्वारी हो आप कमेंट कीजिए, आपकी पूरी सहायता और हेल्प की जाएगी हमारी तरफ से। होपफुली वीडियो आपको पसंद आएगा। हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए। और गाइज इस पे वीडियो आएगी सिलेबस की, तो आप जरूर देख लीजिएगा, जो फॉर्म फिल और यहाँ पर एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं। मैं टारगेट बताने वाला हूँ कितनी कटअप जाएगी इसकी, कितना कटअप पहले गई थी और यहाँ पर आपको कैसे तैयारी करनी है इस बार सिलेबस के अनुसार बताऊँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।